अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Egg Lollipop की रेसिपी। ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनता है। इफ्तार में आप इसे बना के सबको खिलाएं, बच्चे और बड़े सबको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनता है। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं पाँच अंडे उबाल ली हूँ और उसके साथ में ही दो आलू। तो आलू डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें। तो इन सबको मैं कद्दूकस कर लूँगी। आलू और अंडे सबको कद्दूकस कर लेना है। तो यहाँ कद्दूकस करके तैयार कर ली हूँ और अब मैं इसे एक बड़े से बोल में रख ली हूँ और बाकी की चीज़ें ऐड करूँगी इसमें। तो मैं ले ली हूँ एक छोटा चम्मच कद्दूकस किया हुआ लहसुन, आधा छोटा चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, एक प्याज लेकर उसे बारीक काट ली थी और तीन बारीक कटा हुआ हरा मिर्च ले ली हूँ। इन सबको डाल दूँगी और इसके साथ ही डाल दूँगी हरा धनिया। तो हरा धनिया थोड़ा ज़्यादा ही डाली हूँ। चार ब्रेड को लेकर उसे अच्छे से पीस ली थी, उसे डाल दी हूँ। एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल दी हूँ। एक छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाली हूँ। तो मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिएगा। एक चौथाई छोटा चम्मच जीरे का पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच garam masala powder और टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। तो एक छोटा चम्मच नमक डाली हूँ मैं। अच्छे से हाथों से सभी चीज़ों को मिला लेना है और ये तैयार है। अब मैं इनके छोटे छोटे बॉल्स बनाकर तैयार कर लूँगी। तो मैं नींबू के साइज़ का एक एक बॉल बनाकर तैयार कर रही हूँ। आप चाहें तो अपने हिसाब से बड़ा या छोटा रख सकते हैं। तो इस तरह से बना के तैयार कर लेना है हमें। तो ये तैयार है सारे। और अब मैं एक बोल में एक अंडा तोड़ के ले ली हूँ। इसमें डालूँगी एक पिंच के करीब में नमक और अच्छे से फेंट लेना है इसे। तो इस तरह से फेंट के तैयार कर ली हूँ। और अब मैं एक एक बॉल को लेकर इस तरह अंडे में डिप कर लूँगी और उसके बाद इसे ब्रेड क्रम में कोट कर लूँगी। तो अच्छे से कोट कर लेना है। तो इस तरह से लगा देंगे और हाथों से हल्का सा दबा देंगे और ये तैयार है। इसी तरह से हम बाकी के सारे भी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ सारे तैयार कर ली हूँ मैं और अब मैं इसे फ्राई करूँगी। तो फ्राई करने के लिए तेल को मीडियम आंच पे गरम कर ली हूँ और गैस को मीडियम टू हाई रखी हूँ और मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही इसे फ्राई करना है। तो एक बार में जितना आ जाएगा उतना डाल दूँगी मैं। तो जितना मैं बनाई थी आधा डाल दी हूँ और इसे हमें तुरंत नहीं पलटना है, एक मिनट तक उसी तरह छोड़ देना है। एक मिनट के बाद फिर हल्के हाथों से इस तरह से घुमा देंगे। बहुत ज़्यादा उलट पलट नहीं करना है इसे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही इसे फ्राई करते जाएंगे जब तक बढ़िया सा कलर ना आ जाए। और देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ गया इसमें और लगभग पाँच से छः मिनट लगे हैं इसे फ्राई होने में। तो इसे मैं निकाल लूँगी और इसी तरह बाकी के एग बॉल्स भी बनाकर तैयार कर लेंगे। और बहुत ही क्रिस्पी बनता है ये। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। तो ये भी फ्राई हो चुका है, इसे भी निकाल लूँगी मैं। और सारे हमारे एग बॉल्स बनके तैयार हैं। तो मैं बना रही हूँ Egg Lollipop. तो मैं क्या करूँगी, टूथपिक लेकर इस तरह से इसमें लगा दूँगी और ये हमारे Egg Lollipop बनके तैयार हैं। आप चाहें तो बिना टूथपिक लगाए ही ऐसे ही सर्व करें और देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है।
तो बहुत ही मज़ेदार बनता है ये, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आता है। आप इसे अपने पसंद के सॉस या केचप के साथ सर्व करें, सबको बहुत पसंद आने वाला है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को वन टाइम सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।